जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है ओमी और आपका स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। और दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मौसम बहुत ही सुहाना हो रहा है और पानी भी गिर रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं। क्यों बना रहा हूं? क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है जब मैं आपकी हेल्प करता हूं वीडियोस बना करके, उसमें exercise बता करके। तो दोस्तों आज हम बताने वाले हैं आपको हिंदू पुशअप्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हिंदू पुशअप्स क्या होता है, इसे कैसे लगाया जाता है और इसको लगाने से हमारे शरीर को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, यही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने के लिए आया हूं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो में बने ज़रूर रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो हिंदू पुशअप्स होता है ये क्या है वास्तव में। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे भाइयों को कन्फ्यूज़न है, वो हिंदू पुशअप्स जानते ही नहीं होता क्या है और किसे बोला जाता है। तो आज सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, डीपली बताने वाला हूँ, वीडियो पूरी जरूर देखिएगा। तो दोस्तों हिंदू पुशअप्स एक ऐसा पुशअप्स है जो काफ़ी ज़्यादा प्राचीन है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी पुराना पुशअप्स है और इसे जितने भी हमारे पहलवान भाई हैं वो इसे लगाते हैं। जी हाँ दोस्तों, और क्यों लगाते हैं? क्योंकि दोस्तों इस पुशअप्स को करने से सबसे पहला जो हमें लाभ मिलता है वो है कि इससे हमारी जो ओवरऑल बॉडी है उसकी exercise हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, यानी एक ही exercise आप करते हैं और आपकी होल बॉडी की exercise हो जाती है। इतना ज़बरदस्त पुशअप्स है, ठीक है। इसके अलावा भी हमें इससे काफ़ी सारे लाभ होते हैं। चलिए मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। दोस्तों जब आप हिंदू पुशअप्स लगाते हैं, ठीक है, तो इससे आपका जो शरीर है उसका स्टेमिना बढ़ता है। जी हाँ दोस्तों, आपके शरीर में ऊर्जा आती है, आपका जो शरीर है वो ताकतवर बनता है, बलवान बनता है, ठीक है। तो सबसे पहला तो एक ये हमारा इससे लाभ मिलता है हमारे शरीर को। इसके अलावा अगर आप अपनी छाती को चौड़ा करना चाहते हैं, आप अपनी छाती को फुलाना चाहते हैं, तो उसमें भी आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है ये हमारा हिंदू पुशअप, ठीक है। इसके अलावा जिन भी भाइयों का पेट निकल आया है और वो अपने पेट को सपाट करना चाहते हैं, अपने पेट को कम करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होता है हमारा ये हिंदू पुशअप्स, ठीक है। इसके अलावा अगर आप अपने कंधों को मजबूत करना चाहते हैं तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है हिंदू पुशअप। अपनी अपर बॉडी को, ठीक है, अगर आप अपनी अपर बॉडी को मजबूत बनाना चाहते हैं, अपने हाथों को मजबूत बनाना चाहते हैं, अपने हाथों में एक ऊर्जा लाना चाहते हैं, ताकतवर बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है ये हिंदू पुशअप। तो दोस्तों हिंदू पुशअप करने से आपके शरीर को ये लाभ होते हैं। और दोस्तों हिंदू पुशअप करने से जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका स्टेमिना बढ़ता है, ठीक है।
इससे आप पूरे दिन अपने आप को एक्टिव महसूस करते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी और कई प्रकार की लाभ आपको इस पुशअप्स को लगाने से मिलते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हो गई लाभ की। अब हम बात करते हैं कि ये हिंदू पुशअप्स कैसे लगाने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी जो हमारे भाई हैं वो काफ़ी सारी गलतियां करते हैं जिसके वजह से उनके शोल्डर में इंजरी आ जाती है या उन्हें बेस्ट रिजल्ट नहीं मिलता। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं कि हिंदू पुशअप्स करने के समय आपको अपनी ब्रीथ इन और ब्रीथ आउट कैसे रखनी है ये आपको जानना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ। सबसे पहले लेकिन हम अपने माइक को साइड में कर लेते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है, जिससे कि हमारा जो माइक है वो ख़राब ना हो, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने ये मैट ले रखी है। अगर आपके पास मैट नहीं है कोई भी दिक्कत नहीं है, आप इसको ज़मीन में करें और बढ़िया होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने हाथों को, ठीक है, कुछ इस तरह से प्लेस कर लेना है। दिख रहा है ना बिल्कुल साफ साफ, ठीक है, इतनी दूरी पर, ठीक, कंधे के बराबर में रखेंगे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। अब आपको कुछ इस तरह से, ठीक है, इतना देखिएगा, ठीक है। अब आपको इस तरह से आ जाना है पीछे। ये हो गई हमारी पर्वतासन, ठीक है दोस्तों, इसे पर्वतासन कहते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल तरीके से इस तरह से नीचे आना है यहाँ पर, देन अप, ठीक है। ये पहला स्टेप हुआ आपका, ठीक। फिर से आप वापस पर्वतासन पे आ जाएंगे, ठीक है, फिर से नीचे आएंगे इस तरह से, देन अप, ठीक है। अब मैं आपको ब्रीथ का बताता हूँ दोस्तों। इसमें जब आप पीछे इस तरह से आएंगे पर्वतासन में तो आपको जो ब्रीथ है इन कर लेनी है, यानी सांस ले लेनी है इस तरह से, ठीक है। और जब यहाँ पर आएंगे तो आपको सांस छोड़ के इस तरह से ऊपर जाना है, ठीक है। फिर से समझाता हूँ, इस तरह से पीछे आएंगे पर्वतासन में आपको ब्रीथ इन कर लेनी है, यानी सांस ले लेनी है, ठीक है। इस तरह से जब नीचे आएंगे यहाँ पर आपको सांस छोड़ करके इस तरह से ऊपर जाना है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर तेज करके दिखा देता हूँ, उसी तरीके से करना है, ठीक है। इस तरह से पर्वतासन पे आ गए। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको और ध्यान देनी है कि जब आप इस तरह से पीछे आएंगे, ठीक है, सांस आपने ले ली, यहाँ आएंगे, ठीक है, सांस छोड़ दिया, ऊपर चले, तो आपको एक चीज़ ये ध्यान देनी है कि जो आपकी ये एल्बो है, ठीक है, यानी आपकी जो कोहनी है ये अंदर की ओर आनी चाहिए, ठीक है। देखिएगा फिर से दिखाता हूँ।
ठीक है, ये पर्वतासन में आ गए, सांस भर लिया, ये ठीक है ना, देखा आपने, इस तरह से सांस ले लिया, यहाँ आए, छोड़ दिया इस तरह से, ठीक है। तो दोस्तों जब आप इस तरह से लगाएंगे तो इससे आपकी जो सांस है वो भी नहीं फूलेगी और आप जितने चाहेंगे उतने आप हिंदू पुशअप आसानी से लगा सकेंगे।